चीनी इंटरनेट यूजर्स रूस की जय जयकार कर रहे हैं यूक्रेन पर आक्रमण करने के लिए, लेकिन एक आदमी इन राष्ट्रवादी ट्रोल्स को निशाने पर ले रहा है। बिना सेंसर के चीन में आपका स्वागत है। मैं शेली झांग हूँ, आज क्रिस के लिए भर रहा हूँ। जब से रूस ने थ्री सप्ताह से अधिक समय पहले यूक्रेन पर आक्रमण किया है, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने तटस्थ होने का दावा किया है, जबकि वास्तव में तटस्थ नहीं है। इस बयान को ही लें कि चीन रूस और यूक्रेन के साथ सामान्य व्यापार बनाए रखने जा रहा है। ये रूस या यूक्रेन के साथ व्यापार नहीं बदल रहा है। बेशक केवल रूस ही पश्चिम से गंभीर प्रतिबंधों का सामना कर रहा है और चीन के साथ पहले से कहीं अधिक आर्थिक संबंधों की आवश्यकता है। तो ये चीन रूस का समर्थन कर रहा है, जबकि ये दिखा रहा है कि वे तटस्थ हो रहे हैं। उस तरह की तरह जब आपकी माँ ने दावा किया कि उनका पसंदीदा बच्चा नहीं है, जब उन्होंने स्पष्ट रूप से किया था और ये स्पष्ट रूप से आपकी छोटी बहन थी। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी भी संयुक्त राष्ट्र में रूस के साथ मतदान करके रूस का समर्थन करती रही है और रूसी प्रचार और युद्ध के उसके संस्करण को गले लगाते हुए। चीनी शासन के रूस समर्थक प्रचार ने चीनी इंटरनेट पर कुछ दिलचस्प प्रतिक्रियाएं पैदा की हैं, जैसे जब लोग रूसी नेता व्लादिमीर पुतिन को पुतिन द ग्रेट जैसी बातें कहने लगते हैं और उनका विश्वास और उनका प्रकाश। अगर आपको लगता है कि यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की की प्यास बुझाने वाला ट्विटर कृंगी था, पुतिन की प्यास बेहतर नहीं है। आज 2022 का सबसे प्रेरणादायक दिन है क्योंकि रूस ने यूक्रेन पर हमला किया था। मैं बहुत खुश महसूस कर रहा हूँ। ये चीन को ताइवान पर फिर से कब्जा करते हुए देखने जैसा है। ये कमाल का है, पुतिन इतने प्रभावशाली, मजबूत और सुंदर हैं। वह सिर्फ रूस का हीरो नहीं है, वह मेरे दिल का हीरो है। मैं इसे वापस लेता हूँ। पुतिन की प्यास बहुत खराब है। इसलिए यदि आप लोगों को रूस के यूक्रेन पर आक्रमण पर जयकार करते देखना चाहते हैं तो बस चीनी इंटरनेट पर जाएं। लेकिन जैसा कि उस वीडियो में दिख रही महिला ने दिखाया, ये वास्तव में रूस और यूक्रेन के बारे में नहीं है, ये चीन और ताइवान के बारे में है। चीनी राष्ट्रवादी रूस को यूक्रेन पर हमला करते हुए देख रहे हैं और चीन के ताइवान पर हमला करने का सपना देख रहे हैं। मुझे पूरा यकीन है कि ताइवान पर उनका स्वप्न आक्रमण रूस के यूक्रेन पर वास्तविक आक्रमण से बहुत बेहतर है। चीन रूस की तुलना में बहुत बेहतर है। ये ये सिर्फ चीन और ताइवान के बारे में नहीं है जो अमेरिका की बदमाशी के लिए खड़ा है के रूप में देखते हैं, जो अंततः यूक्रेन में युद्ध के लिए जिम्मेदार है। मैंने इस बारे में बात की कि कैसे वे इस कड़ी में बच्चों का ब्रेन वॉश कर रहे हैं।
जैसा कि एक वेबो उपयोगकर्ता ने मजाक में कहा, यदि वह केवल चीनी सोशल मीडिया का उपयोग करता है तो वह सोचेगा कि अमेरिका ने यूक्रेन पर आक्रमण कर दिया है। बेशक हम अत्यधिक निगरानी और नियंत्रित चीनी इंटरनेट के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए यह बताना मुश्किल है कि कितने लोग युद्ध का समर्थन नहीं करते हैं। आप केवल वही लोग देखते हैं जो करते हैं, लेकिन एक आदमी चीनी इंटरनेट सेंसरशिप और चीनी राष्ट्रवादी ट्रोल दोनों को धता बता रहा है। ब्रेक के बाद मैं आपको और बताऊंगा। सेंसर किए गए चीनी इंटरनेट का अधिकांश हिस्सा पुतिन समर्थक और रूस के यूक्रेन पर आक्रमण के समर्थक है। लेकिन एक चीनी शख्स ने न तो होकर खूब धमाल मचाया है। यह वांग जिक्सियन है, बीजिंग से एक चीनी नागरिक है और वह यूक्रेन में एक कंप्यूटर प्रोग्रामर के रूप में काम करता है, विशेष रूप से ओडेसा में। यूक्रेन के अन्य हिस्सों के विपरीत ओडेसा ने सबसे खराब लड़ाई नहीं देखी है, लेकिन यह निश्चित रूप से एक लक्ष्य है। युद्ध शुरू होने के बाद से वांग युद्ध के दौरान अपने जीवन का दस्तावेजीकरण करते हुए YouTube और चीनी सोशल मीडिया सेवा वीचैट पर वीडियो पोस्ट कर रहे हैं। कुछ वीडियो में दिखाया गया है कि वे आधी रात को जागते हुए सायरन बजाते हैं। 16 मार्च सुबह 3 बजे। चलो, मैं तुम्हारे सैनिकों की प्रतीक्षा कर रहा हूँ, नींद ना आए, हर रात सायरन बजता है। दूसरों ने उसे ओडेसा के चारों ओर घूमते हुए दिखाया और दिखाया कि युद्ध के दौरान भी दैनिक जीवन कैसा दिखता है। व्यस्त सड़क पर इतनी सारी कारें, पैदल यात्री। कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक अजीब सपने में हूँ जहां हम युद्ध जीतने वाले हैं। अधिक भावनात्मक वीडियो में वह अपने जीवन के इन रिकॉर्डों को छोड़ने की बात करता है। वांग वापस चीन जाने के बजाय क्यों रुके हुए हैं? ने एक वीडियो में क्या कहा, हम क्यों नहीं दौड़ते? ठीक है, दौड़ेंगे। मेरा एक चीनी दोस्त है जो गुमनाम रहेगा, वह ये नहीं कह सकता, इसलिए मैं उसके लिए बोलूंगा। उसका छोटा बच्चा यहाँ है, उसकी पत्नी यहाँ है, वह यूक्रेनी है। जरूर वह अपनी पत्नी और बच्चे को छोड़कर चीन वापस जा सकता है। क्या इंसान ऐसा कुछ करता है? हंसते हैं, आप चीन वापस क्यों नहीं जाते? उन्होंने कहा, ठीक है, मैं वापस जा सकता हूँ, मैं चीनी हूँ। क्या मैं अपनी पत्नी को अपना स्थान दे सकता हूँ ताकि वह मेरी बेटी को ले सके? मुझे खेद है, हम केवल चीनी नागरिकों को निकालते हैं। ठीक है, ठीक है, मैं समझता हूँ ये दूसरे देश की समस्या है, इसलिए हमें एके लेना होगा और अपने घरों की रक्षा करनी होगी। तो वह एक चीनी दोस्त के बारे में बात कर रहा है जो चीनी वाणिज्य दूतावास से अपनी गैर चीनी पत्नी और आधे चीनी बच्चे को निकालने के लिए नहीं मिल सका। ये सीधे तौर पर चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के यूक्रेन में चीनी लोगों की भयानक निकासी के बारे में प्रचार का खंडन करता है। वांग ने यूक्रेन नहीं छोड़ने के अपने कारणों के बारे में बात की। मेरी कंपनी यहाँ है, छोड़ सकता हूँ? हम कहाँ जा सकते हैं? हो सकता है कि आपको समझ में ना आए कि मैंने कब कहा कि मैं जीना चाहता हूँ। मैं सिर्फ़ सांस नहीं लेना चाहता। एक इंसान की तरह गरिमा के साथ जीना चाहता हूँ। हम मौत से नहीं डरते। हम मरना नहीं चाहते। और वह चीन में लोगों से युद्ध की वास्तविकता का सामना करने के लिए कहता है, जिसका वे समर्थन कर रहे हैं। कल मैंने तुम्हें अपने पड़ोसी की छोटी बेटी दिखाई। वह नाजी नहीं है। मुझे बताओ कि वह मरने के लायक है। मुझे बताओ हम सब मरने के लायक हैं। मौत के लिए बमबारी करने के लिए। वांग जिक्सियन के वीडियो पहली बार में बहुत विवादास्पद नहीं लग सकते हैं, लेकिन रूसी आक्रमण के बारे में आधिकारिक आख्यान को पीछे धकेलने के लिए उन्हें चीनी राष्ट्रवादियों से बहुत नफरत है। कुछ ने उन पर पेड एक्टर होने का आरोप लगाया, दूसरों ने उन्हें जान से मारने की धमकी भी भेजी, लेकिन वांग पीछे नहीं हट रहे हैं। कभी कभी मुझे लगता है कि यूक्रेनियन कम से कम केवल एक दुश्मन है। मुझे यकीन नहीं है कि मैं अब कितनी लड़ाइयाँ लड़ रहा हूँ। अगर मैं वापस जाऊँ तो मैं कौन हूँ? क्या मैं एक चीनी व्यक्ति हूँ? वह सीधा है? वह ईमानदार है। वह इस बारे में बातचीत कर रहा है कि आपके देश से प्यार करने का क्या मतलब है, अपने घर से प्यार करने का क्या मतलब है, किसी व्यक्ति के मूल्यों और देश के मूल्यों के बीच का अंतर। वह इस बारे में बात कर रहा है कि चीनी व्यक्ति होने का क्या अर्थ है, लेकिन ये भी कि मनुष्य होने का क्या अर्थ है। वीचैट पर उनके वीडियो को लाखों व्यूज़ मिल चुके हैं। अगर आप सोच रहे हैं, रुकिए, इस आदमी को सेंसर कैसे नहीं किया गया, खैर उसके पास है। उन्होंने अपने वीचैट को अक्षम करते हुए ये वीडियो YouTube पर पोस्ट किया और फिर बाकी वीडियो को अपने मुंह पर एक्स टेप लगाकर बिताया। लड़के में सेंस ऑफ ह्यूमर है। सच कहूं तो मुझे आश्चर्य है कि उसका वीचैट खाता अभी तक पूरी तरह से हटाया नहीं गया है, लेकिन वांग जिक्सियन भी अपने वीडियो YouTube पर पोस्ट कर रहे हैं, तो अगर आप चीनी समझते हैं तो आप वहां उसका चैनल देख सकते हैं। वांग ने अपने एक अन्य वीडियो में सेंसरशिप को संबोधित किया। मैं जिक्सियन हूँ, मैं यूक्रेन में रहता हूँ, तुम कौन हो? आप किस बात से भयभीत हैं? तुम मेरे बोलने से क्यों डरते हो? मैंने किसी को धमकी नहीं दी है और न ही हत्या के लिए बुलाया है। मैं बस लोगों से जीवन का सम्मान करने और इस युद्ध को समाप्त करने के लिए कह रहा हूँ। आप लोगों से इतना डरते क्यों हैं कि वास्तव में क्या हो रहा है? हमारे पास परमाणु हथियार नहीं है, हमारे पास बंदूकें नहीं हैं।
केवल हत्या की पुकार ही क्यों सुनी जा सकती है? मुझे केवल ये कहने की अनुमति क्यों है? मुझे डर है। कृपया मेरी रक्षा करें। आप केवल डर फैलाने वाली आवाजों को ही पोस्ट क्यों होने देते हैं? यहाँ हम दृढ़ निश्चयी, शांतिप्रिय और वफादार हैं। अधिकांश भाग के लिए वांग अपने वीडियो में एक बहुत ही महीन रेखा पर चलते हैं। वह स्पष्ट करता है कि वह जो कुछ भी कहता है वह सिर्फ उसकी निजी राय है और वह सिर्फ एक औसत व्यक्ति है जो खुद का प्रतिनिधित्व करता है और चीन का प्रतिनिधित्व नहीं करता है। लेकिन वह चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के प्रति अपनी नापसंदगी को गोल चक्कर में व्यक्त करते हैं। मेरा किसी पार्टी से जुड़ाव नहीं है। मुझे उस पार्टी से कोई प्यार नहीं है। क्या ये मुझे गलत करता है? आप इसे जीवन भर प्यार करते हैं। आप इसे अपनी पत्नी के रूप में समझते हैं। अच्छा, मुझे तुम्हारी पत्नी पसंद नहीं है। क्या यह मेरी गलती है? क्योंकि मैं तुम्हारी पत्नी, तुम्हारी माँ को पसंद नहीं करता। तुम मुझे मारना चाहते हो। क्या आपको लगता है कि ये न्याय है? मैं काले को सफेद में बदलने से इनकार करता हूँ, सिर्फ इसलिए कि आपके पास अपनी घटिया बंदूकें हैं। आप सोचते हैं कि मैं आपके अधीन हो जाऊंगा। वैसा कभी नहीं होगा। आपकी बेवकूफ बंदूकें गोज के लायक नहीं हैं। तुम्हें पता है, उसे शब्दों के साथ एक वास्तविक तरीका मिल गया है। वांग एक तरह की चीनी आवाज है जिसे हम पश्चिम में ज्यादा नहीं सुनते हैं, इस शो में शामिल हैं। यहाँ चाइना अनसेंसर्ड पर हमने कई बार कहा है कि हम चीन विरोधी नहीं हैं, कि हम चीनी लोगों के खिलाफ नहीं हैं। हम यहाँ चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का पर्दाफाश करने के लिए हैं और वे चीन और दुनिया भर में क्या कर रहे हैं। यानी ये भूलना आसान हो सकता है कि सभी चीनी लोग ऐसे नहीं होते हैं और इस तरह के बहुत सारे चीनी लोग हैं। वांग जिक्सियन ने मुझे उन चीनी नागरिक पत्रकारों की बहुत याद दिलाई जो 2020 में शुरुआती कोविड के प्रकोप के दौरान वुहान में वास्तव में क्या हो रहा था, इस पर रिपोर्ट करने गए थे। उनमें से कई ने उस जानकारी को बाहर निकालने के लिए अपनी जान जोखिम में डाल दी। उनमें से कई गायब हो गए और उनमें से कुछ अभी भी जेल में हैं। तो एक तरह से वैंग एक तरह का है भाग्यशाली। और अब मेरे लिए क्राउड फंडिंग वेबसाइट या विशेष सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लोकल पर शो के एक प्रशंसक के एक प्रश्न का उत्तर देने का समय आ गया है। मेरा सवाल यह है कि आप और आपकी बाकी समाचार टीम शुष्क हास्य का उपयोग क्यों करना पसंद करती है? खैर कॉनर, यह आसान है। हम शुष्क हास्य का उपयोग करते हैं क्योंकि गीला हास्य अभी बहुत गंदा है। आपके प्रश्न के लिए धन्यवाद और स्थानीय लोगों पर बिना सेंसर के चीन का समर्थन करने के लिए धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक हमें लोकल्स पर ज्वाइन नहीं किया है तो इसे देखें। इसमें शामिल होना मुफ्त है।
और हम विशेष सामग्री करते हैं जिसे आप हमारे विशेष स्थानीय लाइव स्ट्रीम की तरह देख सकते हैं। आप मासिक या एकमुश्त योगदान के साथ भी शो का समर्थन कर सकते हैं, जिससे आपको और भी अधिक लाभ प्राप्त होंगे। हमारे साथ पर आएं। एक बार फिर हेशीले झांग हूँ, क्रिस चैपल के लिए भर रहा है। चीन को बिना सेंसर के देखने के लिए धन्यवाद।